जी माँ सरस्वती को प्रणाम करता हूँ, बालाजी को प्रणाम करता हूँ और ओम जी आपको विशेष प्रणाम करता हूँ। आखिरकार आपने मुझे बुला ही लिया।
पट्टे को जब फोन करूं जब भी शूटिंग पर, जब फोन करूं जब भी नो रिप्लाई। मैंने आखिर रात को 12 बजे किया। मैंने कहा अब बता, अब कौन सी शूटिंग पे है?
देखो, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं पढ़ूं क्या। राम हो गया, बलराम हो गया, महाभारत हो गई, मीरा हो गई, गीता हो गई, सब हो गया।
नारायणी नहीं हुई है।
देवकी नंदन जी बस एक ही चीज़ बचती है, वो है जनगण मन।
<laughs>
मन तो वही कर रहा है, क्योंकि अभी मैं देख रहा हूं आपकी संख्या इस प्रांगण में आप लोगों की उपस्थिति अब उतनी ही बची है जितनी पाकिस्तान में शराफत जिंदा है।
बहुत खूब, वाह।
तो शराफत कम संख्या में भी हो तो उसे प्रणाम करना चाहिए और उसकी तालियों की आवाज इतनी जोरदार होनी चाहिए कि बाहर बैठे लाखों बेईमानों के होश ठिकाने आ जाएं। देवकी नंदन जी, अब आप वैसी ऊर्जा से सुने जैसे आप दीपिका जी को सुन रहे थे,
यूं समझ लो आपके सामने,
उछल उछल के, मतलब आप इस कोने से उस कोने तक आप वॉक करके आ गए, इतनी वॉकिंग आप,
आप देवकी नंदन जी यूं मान के चल लो आपके सामने दीपिका खड़ा है।
बस मन की बात कह दी मैंने। ज़्यादा देर तक आपके प्राण नहीं पीऊंगा, जो थोड़े बहुत बचे कुछ लोग हैं उन्हें थोड़ा सा हंसाऊंगा। पहले बहुत अच्छा हास्य का समा बांधा धीरज जी ने और अपने भाई साहब ने। देखिए, अपने को सीरियसली लेता नहीं है कोई देवकी नंदन जी, हास्य के आदमी को कोई सीरियसली नहीं लेता। एक कवि सम्मेलन मैंने जैसे ही कविता पाठ आरंभ किया, एक गधे ने रैंकना शुरू कर दिया। तो मैंने आयोजक को बुलवाया, मैंने कहा इस गधे का रैंकना बंद करवाइए। आयोजक बोला वो भी तो यही कह रहा है।
<laughs> अच्छा भाई वाह।
कहीं से भी हास्य मिल जाता है। ओम जी, अभी मैं आ रहा था, रास्ते में एक बच्चा रो रहा था, तो मैंने उसको पूछा बेटा क्यों रो रहे हो? बोले मेरे माँ और बाप में झगड़ा हो रहा है। मैंने कहा कौन है तुम्हारा बाप? वो बोला इसी बात पे तो हो रहा है।
<laughs>
दुकानदार से झगड़ा होते होते बचा। हुआ यूं कि मैंने एक दुकान से नई शर्ट ली, घर जाके उसे साबुन से धोया तो वो छोटी हो गई। तो मैं दुकानदार के पास गया, मैंने कहा भाई साहब आपकी दुकान से एक नई शर्ट ले गया था, घर जाके उसे साबुन से धोया तो वो छोटी हो गई, अब मैं क्या करूं? दुकानदार बोला अब उसी साबुन से तू भी नहा ले।
तो कहीं से भी हास्य मिल जाता है। वो बच्चे बैठे हैं ये, इन्होंने, तुम लोगों ने बहुत इस कार्यक्रम को जीवित रखा है, सच बता रहा हूँ। ये तुम्हारा ही जमाना है और ये बता के जाऊंगा आज। सर ओम जी, आपने देखा होगा टैटू का जमाना है, हर आदमी टैटू लगाता फिरता है, यहाँ टैटू, यहाँ टैटू, जहां जगह मिल जाए वहां टैटू। एक आदमी टैटू लगवा रहा था, अचानक रोने लग गया। अबे मैंने कहा जब दर्द बर्दाश्त नहीं होता है तो क्यों लगवा रहा था? वो बोला दर्द की वजह से थोड़ी ना रो रहा हूं, स्पेलिंग गलत हो गई। करीना लिखवाना चाहता था, साले ने कमीना लिख दिया। तो आदमी सोचता कुछ है, निकलता कुछ और है। और गिरीश जी ने बहुत बढ़िया काम किया, जो उनकी प्रेरणा थी उनको यहां बुला के तस्वीर खिंचवाई। भावुक हृदय है, कवि होता ही भावुक है साहब, भावुकता में फंस लेता है। देवकी नंदन जी अपन कैसे फंसे मैं आपको बताता हूँ। पिछले दिन मैं भावुक हो गया, मेरी बीवी ने कहा गोवा ले चलो घुमाने के लिए, मैं ले गया। हम दोनों ने चर्च में एंट्री मारी, जैसी मेरी बीवी ने जीसस क्राइस्ट की फोटो देखी तुरंत पांव छू लिए। मैंने कहा शादी को इतने साल हो गए, तूने मेरे तो न छुए। वो बोली तू भी लटक ले।
अच्छा नवनीत, अच्छा है भाई।
अच्छा तो भी और आएगा, आपने मुझे टाइम ही नहीं दिया ओम जी, पता नहीं कौन सा बदला निकाला है आपने मेरे से। आदमी सोचता कुछ है, निकलता कुछ और है। देवकी नंदन जी आपको तो सुनना ही पड़ेगा, क्योंकि देखो आपने करवाया ही। कोई भी जा सकता उठ के, आप नहीं जा सकते। वो राजस्थानी है, मैं जानता हूं, ये लोग नहीं जाएंगे। राजस्थानी हर चीज का मजा लेता है साहब, हर चीज का मजा लेता है राजस्थानी। अगर राजस्थानी गलती से कुएं में गिर जाएगा तो पहले नहाएगा, बाद में चिल्लाएगा। अरे आप लोग तो चलते फिरते धंधा कर लेते हो, मैं सच बता रहा हूं, राजस्थानी से कोई नहीं जीत सकता। एक उदाहरण देता हूं मैं, एक ट्रेन में राजस्थानी चाइनीज के साथ यात्रा कर रहा था। अचानक चाइनीज के हाथ पे मच्छर बैठा तो उसे मार के वो खा गया। थोड़ी देर बाद राजस्थानी के हाथ पे भी मच्छर बैठा तो जिंदा ही पकड़ लिया और उससे पूछा खरीदेगा? आप लोगों में क्या दिमाग है। मेरा तो सर्कल ही है पूरा राजस्थानियों का, ये है भाई साहब, पूरा राजस्थानियों का सर्कल है, मारवाड़ियों का सर्कल है। और कितना दिमाग होता है। पिछले दिनों मेरे एक राजस्थानी मित्र ने मुझसे 5 लाख रुपए मांगे। मैंने कहा किस लिए चाहिए? बोले चेहरे की प्लास्टिक सर्जरी करवानी है। मैंने दे दिए, अब मैं उसे पहचान नहीं पा रहा हूं।
मैं तो धंधे पानी की सलाह भी आपसे लेता हूं भाई। मैंने महावीर जी से पूछ लिया, मैंने कहा कोई ऐसा धंधा बताइए कि मेहनत तो कोई और करे, अपन खाली बैठे बैठे कमाएं। तो महावीर जी बोले सुलभ शौचालय खोल ले। सब लोग आपकी ये सब चीजों की बातें करते हैं, सेंस ऑफ ह्यूमर की बात कोई नहीं करता। ओम जी मैं करता हूं आज। राजस्थानी जैसा सेंस ऑफ ह्यूमर नहीं है। आपको बढ़िया एक बात बताता हूं। पिछले दिनों मैं मर्सिडीज खरीदने गया, 5 रुपए कम पड़ गए। देवकी नंदन जी आप तो सामने गवाह हो बेटा, ये जो वार्ता है बाद में कर लेना, अभी मेरी हत्या मत कर, तू बैठ जाए यहां। मैं 2016 का शुद्धतम चुटकुला सुना रहा हूं आपको। पिछले दिनों मैं मर्सिडीज खरीदने गया, 5 रुपए कम पड़ गए, तो मैंने उससे कहा भाई दे दे। वो बोला नहीं नगद का धंधा है, जब तेरे पास हो तो आ जाना। तो मेरा मुंह लटक गया, मैं शोरूम के बाहर निकला तो देवकी नंदन जी मिल गए। अब इनका सेंस ऑफ ह्यूमर देखना, मैंने देवकी नंदन जी से कहा 5 रुपए चाहिए, मर्सिडीज खरीदनी है। इन्होंने मुझे 10 का नोट दिया, बोले एक मेरे लिए भी खरीद लेना। ये होता है सेंस ऑफ ह्यूमर राजस्थानी का।
क्या बात है, बहुत खूब, वाह,
और पिछले दिनों एक रिसर्च हुई साहब कि एक झूठ जिंदगी के 5 मिनट कम कर देता है, एक झूठ जिंदगी के 5 मिनट कम कर देता है, और एक मुस्कुराहट जिंदगी के 10 मिनट बढ़ा देती है।
हाय हाय वाह भाई, बहुत खूब नवनीत, अच्छा है।
एक झूठ जिंदगी के 5 मिनट कम कर देता है और एक मुस्कुराहट जिंदगी के 10 मिनट बढ़ा देती है। तो राजस्थानी का कैलकुलेशन देखना, हंसते हंसते झूठ बोलो तो भी 5 मिनट का फायदा।
<laughs>
तो आप लोग का कौन मुकाबला कर सकता है भाई? मुझे मालूम है आप किसी को नहीं छोड़ोगे, आप सफलता जी को भी सुनोगे और सार्थक जी को भी सुन के जाओगे, उसी में कवि सम्मेलन सार्थक होगा। और जिद्दी बिल्कुल नहीं हूँ। मैंने देखा जॉनी भाई पढ़ रहे थे, कितनी बार आपको बातों में ले जाते हैं, कौन ताली क्यों बजाना, ये बजाना, बाद में हाथ उठा के ताली बजाओ। जिद्दी नहीं हो आप बिल्कुल, जैसे उन्होंने बोला आपने बजा दी। अब क्या एक किस्सा सुनाता हूँ जी। एक बच्चा जिद पकड़ लिया, बोले खाने में छिपकली खाऊंगा। घर वालों ने कहा भाई दाल चावल बने खा। बोले नहीं छिपकली खाऊंगा। घर वाले समझ गए मामला टेढ़ा है, तो एक गुरुजी को बुलवाया जो जिद छुड़वाते थे, तो उनके सामने भी यही जिद, छिपकली खाऊंगा। गुरुजी ने मंगवा दी, बोले ले खा। बोले नहीं आधी खाऊंगा, तो आधी करवा दी। बोले ले खा। बोले नहीं तली हुई खाऊंगा, तो तलवा दी। बोले ले खा। बच्चा बोला गुरुजी पहले आप खाइए।
अब गुरु जी के प्राण ऊपर के ऊपर और नीचे के नीचे, जैसे तैसे पानी के साथ गटक गए और बोले कि अब खा। तो बच्चा रोने लग गया, बोले गुरुजी मेरी वाली तो आप खा गए। तो ओम जी गुरुजी ने अपनी धोती संभाली और भागे, क्योंकि उन्हें मालूम था वो दूसरी आधी भी उन्हें ही खानी पड़ेगी। अब अपने हाथों को खोलिएगा और बताइएगा कि ना लेना एक ना देना दो, ना कुछ करना ना कुछ धरना, फोकट का टंटा फोकट का बवाल, ये बच्चा और कोई नहीं, ये है केजरीवाल।
भाई बहुत खूब, वाह नवनीत, वाह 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 वाह।
अरे दो तीन लोगों ने तो बवाल मचा रखा है। रामदेव जी हैं, देख लीजिए आप, उनको क्या बाबा रामदेव कहूं, मैं तो लाला रामदेव ही कहूंगा। देखो सांस खींचने से शुरू हुए थे, नोट खींचने तक आ गए हैं। देखो कमेंट अच्छा हो तो ताली बजनी चाहिए यार इसमें। तो आपको याद है देवकी नंदन जी, पिछले दिनों बाबा रामदेव जी जंतर मंतर पे बैठे थे धरने पे, याद है? अचानक पुलिस आई, पुलिस ने भक्तों को कूटा। आपातकालीन स्थितियों में बाबा जी भाभी जी बन के भागे। मजे लेना और ताली अब बजाना कि आपातकालीन स्थितियों में बाबा जी भाभी जी बन के भागे। ये तो अच्छा हुआ कि आसाराम की नजर नहीं पड़ी। ओम जी ने एक और प्राणी का नाम लिया जिसको लिए बिना कोई हास्य रस का kavi sammelan kavi sammelan नहीं माना जाता, आदरणीय पप्पू जी। आपको मालूम है कितने इंटेलिजेंट हैं। पिछले दिनों बहुत द्रवित हो गए किसानों की हालत को देख के। उन्होंने देखा कि किसानों की हालत बहुत खराब हुई, फसल वसल बिगड़ गई, तो उन्होंने मुआवजे के लिए रैली निकाली राहुल गांधी ने किसानों के लिए, और उन्होंने किसानों को संबोधित किया। क्या संबोधित किया? सालासर के सुधी श्रोताओं के सामने एग्जाम्पल रखता हूं, उदाहरण रखता हूं और एक एक संबोधन मजा लेना। राहुल गांधी किसानों को संबोधित कर रहे हैं। किसान भाइयों, मुझे पता चला है कि आपकी फसल बिगड़ गई है, गेहूं के पेड़ गिर गए हैं, नुकसान तो आलू के पेड़ों को भी हुआ है। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, जब ये इतना रिस्की धंधा है तो आप फसल उगाते ही क्यों हो? सीधे दुकान से क्यों नहीं ले लेते? अच्छा, ये सुन के किसान भावुक हो गए और उन्होंने आपस में चंदा करके कुछ पैसे सोनिया को दिए। सोनिया गांधी बोले ये क्या है? किसान बोले ये मुआवजा है। वो बोली किस बात का मुआवजा? किसान बोले फसल तो आपकी भी खराब हुई है।
भाई जियो जियो नवनीत भाई, बहुत खूब, वाह।
तो ये खेल है। मेरे बाद दो लोग और भी हैं, जैसे मैं एकदम अंदर से द्रवित हो रहा था, खून खौल रहा था मेरा, इनका भी खौल रहा है। मुझे जल्दी अपना स्थान ग्रहण करना है, जैसा कि जानी भाई ने बोला मेरा भी स्थान है। और मैं एक दो बातें ज़रूर कह के जाऊंगा इस मंच से कि अभी जो बात इन्होंने कही शहीदों पे, जॉनी भाई ने बहुत अच्छी बात कही। पाकिस्तान रोज़ हमले कर रहा है, अभी 2 दिन पहले इसने हमारे कई जवान मारे हैं, लेकिन अपने को पाकिस्तान से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसलिए नहीं है कि उसके पास देवकीनंदन जी दिमाग नहीं है। जैसे आपके पास दिमाग है, आपने कम पेमेंट में सबको लपेटा, आपके पास दिमाग बहुत है। और देखो आपने पोस्टर भी ऐसा लगाया है जो आजीवन काम आ सकता है, ना तो किसी का नाम है और ना कोई डेट है इस पर। ये काम एक राजस्थानी कर सकता है, अपने सम्मान में बजा दो।
भाई बहुत खूब नवनीत, अच्छा है।
तो दिमाग बहुत है अपने पास, इतने तो राजस्थानी इतने मारवाड़ी पड़े हैं, अपने दिमाग बहुत है, पाकिस्तान से डरने की कोई ज़रूरत नहीं। मुझे तो याद है पिछले दिनों पाकिस्तान ने अमेरिका से कुछ अत्याधुनिक विमान खरीदे, अब चलाने तो आते नहीं है, तो अमेरिका से पायलट आए ट्रेनिंग देने के लिए, तो अमेरिकी पायलट ने पाकिस्तानी पायलट की ट्रेनिंग शुरू की। बोले सुन बे पाकिस्तानी, इस बटन से ये प्लेन रनवे पे आएगा, इस बटन से ऊपर जाएगा, इस बटन से राइट जाएगा, इस बटन से लेफ्ट जाएगा, ट्रेनिंग खत्म। पाकिस्तानी पायलट बोला भाई ये नीचे कैसे आएगा? अब एक एक देशभक्त की ताली उठे। पाकिस्तानी पायलट बोला भाई ये नीचे कैसे आएगा? वो बोला तू तो उड़ा, नीचे तो इंडियन आर्मी अपने आप ले आएगी।
आज क्या बात है भाई, वाह बहुत खूब, वाह वाह भाई नवनीत बहुत खूब, वाह।
तो कोई डरने की जरूरत नहीं, दिमाग बहुत है अपने पास। मैं तो ओम जी के संचालन में वहां पढ़ चुका हूं बॉर्डर पे, मैं आपको बता रहा हूं वहां पे स्थितियां कैसी हैं सर। वहां पे सालासर वालों बंकर बने हुए हैं, कोई आदमी किसी को देख नहीं सकता कि तो सोचा कैसे मारें कैसे। भारतीय मिलिट्री में दिमाग बहुत है। भारतीय मिलिट्री ने की तरफ से आवाज गूंजी, बोले वकार कौन है? एक हाथ खड़ा हुआ, मामला साफ। फिर भारतीय मिलिट्री से आवाज गूंजी, यूनुस कौन है? दूसरा हाथ खड़ा हुआ, मामला साफ। वो तो समझ गए साले नाम ले लेके मार रहा है। थोड़ी देर बाद पाकिस्तानी खेमे से आवाज आई, रामलाल कौन है? कोई नहीं बोला। थोड़ी देर बाद फिर पाकिस्तानी खेमे से आवाज आई, रामलाल कौन है? कोई नहीं बोला। अगले दिन फिर भारतीय खेमे से आवाज गूंजी, रामलाल को कौन पूछ रहा था?
<laughs> भाई बहुत खूब, वाह।
तो कोई डरने की जरूरत नहीं है। और एक सीमा होती है सर। पिछले दिनों बहस चली हमारे देश में अभिव्यक्ति की आज़ादी की। अभिव्यक्ति की आज़ादी है सालासर वालों, अभिव्यक्ति की आज़ादी है। आप अरविंद केजरीवाल मुर्दाबाद बोल सकते हो, आप राहुल गांधी मुर्दाबाद बोल सकते हो, आप इवन नरेंद्र मोदी मुर्दाबाद बोल सकते हो, लेकिन आप भारत मुर्दाबाद नहीं बोल सकते।
भाई वाह नवनीत, बहुत खूब, वाह।
मेरा रस नहीं है, क्रम में मुझे आज बहुत लेट बुलाया गया। मैं समझ लीजिए इनकी अगवानी में पढ़ रहा हूं। एक कविता जो मेरे रस की नहीं लेकिन बहुत सामायिक है, वो पढ़ता हूं और आपके जहन में नवनीत हुल्लड़ का नाम रहे न रहे, इस कविता की एक न एक पंक्ति आप अपने साथ ज़रूर लेके जाएंगे, ये दावा करता हूं और कविता आपके बीच में रखता हूं। इसकी पृष्ठभूमि इतनी सी है कि पिछले दिनों जो कश्मीर में बाढ़ आई, जो उत्तराखंड में विभीषिका मची, उसको केवल आप ध्यान में रखें और मेरी कविता सुनें कि उत्तराखंड में राहत कार्य के दौरान जैसे ही एक जवान ने ऊपर से खाने का पैकेट नीचे गिराया, एक बच्ची ने फौरन उठाया। उत्तराखंड में राहत कार्य के दौरान जैसे ही एक जवान ने ऊपर से खाने का पैकेट नीचे गिराया, एक बच्ची ने फौरन उठाया। बहुत दिनों के बाद खाने की शक्ल देखकर उसकी आंखें भर आईं और जिस कागज़ में वो खाना लिपटा था उसमें ये खबर थी आई कि भारतीय क्रिकेट टीम विश्व कप जीती, खिलाड़ियों का करने के लिए सत्कार, सबको 1-1 करोड़ रुपए देगी सरकार। खिलाड़ियों का करने के लिए सत्कार, सबको 1-1 करोड़ रुपए देगी सरकार। बच्ची ने अपनी मां से पूछा, मां सरकार खिलाड़ियों को इतने रुपए क्यों देती है? बच्ची ने अपनी मां से पूछा, मां सरकार खिलाड़ियों को इतने रुपए क्यों देती है? मां बोली, बेटा वो इसलिए क्योंकि खिलाड़ी देश के लिए खेलते हैं। मां बोली, बेटा वो इसलिए क्योंकि खिलाड़ी देश के लिए खेलते हैं। तभी उस बच्ची की नजर हेलीकॉप्टर से लटके एक जवान पर पड़ी। उसे देखते ही वो बोल पड़ी, मां क्या इन्हें भी 1 करोड़ रुपए मिलेंगे?
हाय हाय वाह भाई नवनीत, बहुत खूब, बहुत खूब, वाह, बहुत संवेदन के।
तभी उस बच्ची की नजर हेलीकॉप्टर से लटके एक जवान पर पड़ी। उसे देखते ही वो बोल पड़ी, माँ क्या इन्हें भी 1 करोड़ रुपए मिलेंगे? माँ कुछ नहीं बोली। बच्ची ने कहा, माँ आप कह रही थी ना खिलाड़ी देश के लिए खेलते हैं, पर ये जवान तो सीमा पर खून की होलियां खेलते हैं। ये जवान तो सीमा पर खून की होलियां खेलते हैं। हमारे तुम्हारे लिए न जाने कितनी गोलियां अपनी छातियों पर झेलते हैं। होली हो, दिवाली हो, ईद हो, दशहरा हो, नवरात्रे, कोई भी त्योहार ये अपनों के साथ नहीं मनाते।
हाय हाय वाह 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 वाह, बहुत खूब।
मातृशक्ति को पंक्तियां दे रहा हूं, दो तो हमारे मंच पे बैठी हैं, यहाँ पे बैठी हैं, अपने हाथों को उठा, रोकिएगा मत। आपको पंक्तियां दे रहा हूं कि होली हो, दिवाली हो, ईद हो, दशहरा हो, नवरात्रे, कोई भी त्यौहार ये अपनों के साथ नहीं मनाते। इनके त्याग और बलिदान को हम कैसे कर सकते हैं अनदेखा? इनके त्याग और बलिदान को हम कैसे कर सकते हैं अनदेखा? अरे इनमें से तो कईयों ने अपनी संतान को पहली बार ठीक से चलते हुए भी नहीं देखा।
हाय हाय, क्या पंक्ति है भाई, वाह भाई नवनीत, बहुत खूब, जीवो जीवो भाई, वाह।
इनके त्याग और बलिदान को हम कैसे कर सकते हैं अनदेखा? और इनमें से कईयों ने तो अपनी संतान को पहली बार चलते हुए भी नहीं देखा। बता माँ, क्या इन्हें भी 1 करोड़ रुपए मिलेंगे? क्यों चुप हो गई, क्यों हो गई मौन? बता इस देश का असली हीरो कौन? शाहरुख खान, आमिर खान, सलमान खान? ना माँ ना, इस देश के असली हीरो नहीं है शाहरुख खान या आमिर खान। इस देश के असली हीरो हैं सीमा की रक्षा करने वाले हमारे वीर जवान।
नवनीत बहुत खूब भाई, वाह।
और जागृत जनता सुन रही है, देशभक्त जनता सुन रही है, एक पंक्ति पढ़ता हूं, मेरे दृष्टिकोण की पंक्ति है, आपके दृष्टिकोण से न मिले एक भी ताली मत बजाना, लेकिन अगर मिल जाए तो हाथ उठा के ताली बजाना, ताकि मैं ऐसी पंक्ति रोज रोज। वो जवान जो 0 डिग्री तापमान पर सरहद पर भारत का तिरंगा लिए खड़ा है, मेरे लिए हर वो जवान जो 0 डिग्री तापमान पर सरहद पर भारत का तिरंगा लिए खड़ा है, किसी भी अमिताभ बच्चन या सचिन तेंदुलकर से ज्यादा बड़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया। आप जिस पंक्ति के लिए पूरा ताना बाना बुना, मुझे विदाई की तालियां दीजिएगा कि बता माँ, क्या इन्हें भी 1 करोड़ रुपए मिलेंगे? माँ बोली नहीं, इस देश में बल्लों से खेलने वालों को करोड़ों मिलते हैं, जान से खेलने वालों को नहीं, जान से खेलने वालों को नहीं, जान से।